और ढोल गवार शूद्र पशु नारी ये सब ताड़न के अधिकारी, ये महान पंक्तियां कहने वाला तुलसीदास अगर आज होता तो यहाँ सर पटक रहा होता इनके पैरों में। यहाँ पे अपना सर पटक पटक के उसको शर्म से डूब जाना पड़ता कि जिन लड़कियों को वो कह रहा था कि ये शिक्षा के अधिकारी नहीं है। ये देखिए भारत सरकार के बजट को जिसको बड़े-बड़े एक्सपर्ट नहीं समझ पाते उसको ये समझा पा रही हैं। और ये जो लड़कियां हैं ये देखिए, ये फटाफट आंकड़े बता रही हैं। भारत के बजट की रिपोर्ट इन्हीं महिलाओं ने तैयार की है। पिचानवे फीसदी महिलाओं के लिए आपने कुछ नहीं दिया और दो परसेंट पाँच परसेंट महिलाओं के लिए आपने सारा बजट जो है बोरिया खोल दी। मोदी सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल का आखिरी पूर्ण बजट पेश कर दिया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने जो बजट पेश किया उसमें दलित और आदिवासियों के हिस्से में क्या आया, ये जो रिपोर्ट आप देख रहे हैं दलित आदिवासी बजट 2022-23, ये एनसीडीएचआर की तरफ से जारी किया गया है, जिसमें इस बात की जानकारी है कि दलितों के हिस्से में आखिर आया क्या है, आदिवासियों के हिस्से में आखिर आया क्या है। लेकिन इससे भी जुड़ी कई ज़रूरी बातें ये हैं कि जो दलितों में महिलाएं हैं, दलित और आदिवासी महिलाओं की सेफ्टी के लिए, उन पर जो सेक्सुअल असोल्ट होती है उसको रोकने के लिए, प्रिवेंशन के लिए कितना फंड रखा गया है। और जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, आप सब जानते हैं कि इस समय क्लाइमेट चेंज आ रहा है, उसका सबसे ज़्यादा असर हम ही लोगों पर होगा, क्योंकि दलित बहुजन आदिवासी सबसे ज़्यादा असुरक्षित हैं, वल्नरेबल हैं। उनके लिए क्या फंड दिया गया है, मैनुअल स्क्वेंजर्स के लिए क्या फंड दिया गया है, सरकार ने कितना फंड पहले दिया था, अब की बार कितना काट लिया, हर जानकारी आपको इस रिपोर्ट में मिलेगी। एनसीडीएचआर की वेबसाइट पर आप इसे पढ़ सकते हैं। और और इस रिपोर्ट को तैयार करने के लिए जो कई चेहरे हैं वो आप इस फ्रेम में देख रहे हैं। ये जो हमारी महिलाएं हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शब्दों में कहें तो जो नारी शक्ति है, मातृ शक्ति है, वो शब्दों के बड़े कलाकार हैं, ऐसे ऐसे शब्द इस्तेमाल करते हैं। ये हमारी जो लड़कियां हैं इन्होंने बहुत शानदार काम किया है। कल ही बजट आया और आज ये रात भर जाग के इस बजट को, इस बुकलेट को तैयार करके लाए हैं अपनी टीम के साथ में। तो इन्हीं लोगों से बात करेंगे कि इनका कैसा अनुभव रहा और इस बजट को वो किस तरह से देखते हैं। मेरे साथ ली हैं। ली, क्लाइमेट चेंज की हम बात कर रहे थे कि दुनिया भर के अभी इम्प्लीकेशंस आ रहे हैं, बहुत इम्पैक्ट हमारे लोगों पर हो रहा है और हम सबसे ज़्यादा प्रभावित है क्योंकि हमारे पास घर नहीं है, हमारे पास पक्के मकान नहीं है, बहुत सारे शेल्टर की चीज़ें हैं नहीं और तमाम तरीके के फंड हम क्लाइमेट चेंज के लिए देखते हैं। इस क्लाइमेट चेंज को अगर हम दलित आदिवासी पर्सपेक्टिव से समझने की कोशिश करें तो भारत का जो बजट आया है इसको आप कैसे देखती हैं?
अ, सबसे बड़ी बात तो मैं ये पहले कहूँगी कि जैसे आपने कहा कि ये जो क्लाइमेट या जलवायु परिवर्तन का संकट है वो बहुत सालों से संगीन होता चला जा रहा है। लेकिन शायद अभी जब से ये नई सरकार हमारी जो दो टर्म, सेकेंड टर्म उनका कंप्लीट भी होने वाला है, तब से शायद उन्होंने लीडरशिप ज़्यादा ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर ली है, तो उससे भारत में भी ये मुद्दा बहुत ही ज़्यादा सीरियसली लिया जाने लगा है तब से। हालांकि इस पर रिसर्च और जो आईपीसीसी की भी रिपोर्ट रही, इंटर पैनल गवर्नमेंट का जो साइंटिस्ट का एक बॉडी है, ग्रुप ऑन क्लाइमेट चेंज, वो रिपोर्ट्स देते रहे हैं सरकारों को अंतर यूनियन लेवल, यूनाइटेड नेशंस के लेवल पे, संयुक्त राष्ट्र के लेवल पे। लेकिन अब जा कर के उस पर हर जगह चर्चाएं हो रही है, बातें हो रही है, तो सरकार के लिए, भारत के लिए politically it's a very very important agenda. और अभी जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी की बात हो रही है इस साल जो इंडिया के पास में आया है, उसमें भी क्लाइमेट रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर और क्लाइमेट रेजिलियंस पे बहुत बड़ा फोकस है। और हमारे अभी हम बजट की बात कर रहे हैं और पिछली बार भी, इस बार भी हम देख रहे हैं कि सरकार का जो मेन फोकस है क्लाइमेट चेंज पे, एक जो मेन गैप पहले मैं फोकस से पहले यहाँ पे हाईलाइट करना चाहूँगी वो ये है कि भारत का अपना क्लाइमेट बजट स्टेटमेंट कोई नहीं है, जिसकी वजह से क्लियरली ये ट्रैक करना कि कितना पैसा क्लाइमेट रेजिलियंस और क्लाइमेट अडेप्टेशन और मिटिगेशन पे जा रहा है, मतलब अनुकूलन पे जा रहा है और खतरे को कम करने पे जा रहा है, वो क्लियर नहीं है, क्योंकि अलग अलग मल्टीपल मिनिस्ट्रीज ये क्लाइमेट की स्कीम्स को इम्प्लीमेंट कर रही हैं। अब दूसरा पॉइंट ये है कि जहाँ पे हमारे पास इतना पैसा आ रहा है, सरकार का फोकस क्लियरली सोलर एनर्जी पे है, क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी की बात चल रही है। सरकार का फोकस हर घर पानी पहुंचाने पे है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज के वजह से जितना भी ये संकट है और डिजास्टर्स हो रहे हैं, स्वच्छ पानी, पोर्टेबल वाटर घर घर मिलना बहुत मुश्किल होता चला जा रहा है। और ग्राउंड वाटर का जो दुरुपयोग भी चल रहा है, एक्सप्लॉयटेशन भी है, वो भी एक मुद्दा है। तो इसलिए जल जीवन मिशन एक फ्लैगशिप प्रोग्राम सरकार का है। स्वच्छ भारत मिशन पिछली बार भी था, इस बार पार्ट टू उसका फेज़ टू चल रहा है। तो हम टोटल ये मिलाकर देख रहे हैं कि न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी और आपका पूरा वाटर एंड सैनिटेशन का जो depart, drinking water and sanitation का डिपार्टमेंट है, उनके ये मेन स्कीम्स हैं। छोटे छोटे स्कीम्स बहुत है जो 500 करोड़ से नीचे हैं, बट ये सबसे ज़्यादा पैसा इनमें है। और जैसे कि सरकार नीति आयोग की गाइडलाइंस के हिसाब से जितना आवंटन किया जाना चाहिए, जितना प्रोपोर्शनेट एलोकेशन होना चाहिए, वो ये मिनिस्ट्रीज कर रही हैं जो क्लाइमेट चेंज प्रोग्राम्स इंप्लीमेंट करती है। लेकिन वो उनके पास कोई फिजिकल टारगेट्स नहीं है दलितों और आदिवासियों के लिए कि कितने घरों को वो कवर करेंगे, दलित आदिवासी के कितने घरों को रूफटॉप या फिर सोलर पावर या स्ट्रीट लाइट्स कितने गांव में उनके हैमलेट्स में होगी, राइट। सो स्वच्छ भारत मिशन की अगर हम बात करें, बहुत ही पॉपुलर एक स्कीम रही है हमेशा, लेकिन यहाँ पर भी हम लोग इसलिए छूट जाते हैं क्योंकि उसमें कंडीशनैलिटीज़ हैं, राइट, कि वो भूमिहीन तो हो लेकिन होमस्टेड लैंड हो, प्रवास भूमि हो उनके पास। तो मेजॉरिटी ऑफ अस, अगर हम सेंसस डेटा देखते हैं तो ज़मीन नहीं है लोगों के पास में, ना तो खेती के लिए है ना रहने के लिए है, तो वो ऑब्वियसली स्वच्छ भारत मिशन से पीछे रह गए। उनकी गाइडलाइंस इनहेरेंटली ऐसा डिजाइंड है कि वो दलित आदिवासी छूट जाते हैं। सिमिलरली ये जल जीवन मिशन का भी यही है। तो उधर भी कंट्रीब्यूशन की बात है कि पाँच से दस प्रतिशत कंट्रीब्यूशन हर घर देगा ताकि वो एक डिग्निटी और प्राइड वाली उसमें फीलिंग रहे।
बट वो कैसे देंगे अगर वो दिहाड़ी मजदूरी करते हैं और अगर सूखा अकाल पड़ रहा है तो उसमें उनके जो खेत जो कि भूमिहीन भी है लेकिन पट्टे पे खेती करते हैं या बटाईदार है, उनके नुकसान की तो भरपाई, भरपाई वैसे भी नहीं है। आपदा प्रबंधन जो सरकार का बजट है और पूरा जो उसमें सिस्टम जुड़ा हुआ है और रिलीफ सेंट्रिक है कि कुछ आपदा हुई, बाढ़ हुई या सूखा हुआ, रिलीफ राहत बांट दिया, लेकिन ये तबका हमेशा ही छूट जाता है। तो आप खुद सोचिए कि जहाँ पे सोशल सेक्टर स्पेंडिंग्स पे बार बार कैची चल रही है और बजट नीचे ही आता जा रहा है, तो ओवरऑल हम कैसे क्षमता का वर्धन करेंगे? क्लाइमेट चेंज में आप पूरा पॉपुलेशन प्रोपोर्शनेट अगर दे भी दे पैसा, फिजिकल टारगेट्स नहीं है तो आप ट्रैक नहीं कर सकते कि कितना हमारे पास आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है, एक मेजर गैप भी है। हालांकि बहुत स्कीम्स में ये फोकस जब एलोकेट कर रहे हैं तो उसमें टारगेट्स होना बहुत ज़रूरी है। और सेकेंडली डिजास्टर मैनेजमेंट में कभी भी नहीं रहा, क्योंकि आपदा प्रबंधन गृह मंत्रालय के अंदर में आता है, वो उनको नोडल एजेंसी है, तो जो भी पैसा आता है वो केवल केवल राहत के लिए आता है और राज्य सरकारों को जाता है। तो वहाँ भी ट्रैक कर पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वहाँ तो वो पूरी तरह से एग्जेम्प्टेड है। एमएचए और फाइनेंस मिनिस्ट्री आपके सोशल वेलफेयर के लिए एस सी एस टी के लिए एलोकेट करने के उस दायरे में ही नहीं आती है। तो वो पैसा भी फिर कहाँ जा रहा है, कितने हमारे लोग छूट जा रहे हैं, एक्सक्लूजन होता है। तो ये कुछ गंभीर चीज़ें हैं जो इस बजट में भी छूट गई हैं, इसमें बजट में भी क्लियर नहीं है क्योंकि देयर आर नो टारगेट्स।
ली ने बहुत ज़रूरी बातें बताई हैं और बजट के अलावा अगर हकीकत में देखें तो कई ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, ऐसी खबरें आई हैं जिसमें बाढ़ पीड़ितों को, भूकंप पीड़ितों को कंपनसेशन जाति के आधार पर नहीं मिला है, उनको पीछे छोड़ दिया गया, उनको कंपनसेशन नहीं मिला। यहाँ तक कि राहत सामग्री जो बांटी जाती है वो देने में भी जाति देखकर ही आ, ये तय किया गया कि किसको दी जाएगी किसको नहीं दी जाएगी। ऐसे अनुभव हम सब के हैं, हम आसपास ये चीज़ें होते हुए देखते हैं। तो बजट में इस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया गया है कि वंचित तबकों को भी जो जलवायु परिवर्तन की वजह से परेशान होंगे उनके लिए कोई खास तरह के कार्यक्रम चलाएं या उन्हें कुछ विशेष सुविधाएं दी जाएं। ली ने बहुत अहम जानकारी दी है। अब मेरे साथ अंजलि हैं, एनसीडीएचआर में हैं, और अंजलि से हम जानेंगे कि मैनुअल स्क्वेंजिंग जो है, यानी जो हाथ से मैला उठाते हैं लोग, सरकार तो कहती है कि उठाते ही नहीं है, वो तो मना कर देती है कि है ही नहीं, फिर बाद में संसद में रिपोर्ट आती है कि नहीं अट्ठावन हजार मैला उठाने वाले हैं, सरकार को मानना पड़ता है मजबूरी में। इस बार मैं देख रहा हूं इस बजट में जो आप लोगों ने ये डॉक्यूमेंट तैयार किया है कि सरकार ने जो मैनुअल स्क्वेंजिंग करने वाली महिलाएं थी, बच्चे थे, जो लोग थे, उनकी एम्पावरमेंट के लिए, एजुकेशन के लिए कुछ फंड एलोकेट होते थे पहले, इस बार वो ख़त्म कर दिए हैं और सरकार 97 करोड़ रुपए लेके आई है और नाम दिया है नमस्ते। और वो कह रहे हैं कि हम मैकेनिज्म के ज़रिए, मशीनों के ज़रिए हम मैला उठाने का काम करेंगे और सत्तानवे ये 97 करोड़ जो है ये उसके लिए इस्तेमाल होगा। कैसे देखती हैं ये? तो मतलब बहुत बड़ी एक चीज़ है जिसके ऊपर बात करना ज़रूरी है।
जी, तो अ, सबसे ज़रूरी बात तो ये है कि अ, एक सरकार का प्रोग्राम होता था जिसको रिहेबिलिटेशन ऑफ मैनुअल स्केवेंजर्स कहा जाता था, जिनमें वो अ, पैसा एलोकेट करते थे ताकि जो मैनुअल स्केवेंजर्स हैं उनको उस काम से निकाल के किसी और अ, लाइवलीहुड की तरफ जोड़ा जा सके। हालांकि इस बार उस रिहेबिलिटेशन रिहेबिलिटेशन स्कीम के अंदर उन्होंने कोई भी पैसा नहीं दिया है। जो नमस्ते स्कीम वो लोग लेकर आए हैं अ, वो एक अच्छी बात भी है देखा जाए तो, लेकिन बुरी बात यह है कि अभी भी सरकार जो है मैनुअल स्केवेंजिंग को या सैनिटेशन वर्क को एक डर्टी ऑक्यूपेशन की तरह देखती है, रादर एक कास्ट ऑक्यूपेशन के तौर पर, समझते हैं।
हम्म।
तो मान लीजिए उन्होंने सतानवे करोड़ रुपए दिए हैं, एलोकेट किया है ये बोल के कि हम मशीनों का उपयोग करेंगे या फिर हम उनको सेफ्टी गियर्स देंगे या कुछ भी देंगे।
हम्म।
इससे ये फैक्ट नहीं बदल जाता कि अभी भी जो दलित ही हैं, चाहे वो मशीनों से करें चाहे वो सेफ्टी गियर के साथ करें, सिर्फ वही सीवर के अंदर उतरेंगे।
हम्म।
सबसे बड़ी बात यह है देखने के लिए। फिर एक स्कॉलरशिप होता था जो सिर्फ उन बच्चों को दिया जाता था जिनके जो माँ बाप हैं वो या तो मैला उठाते हैं या फिर सीवर साफ़ करते हैं या सफाई का काम करते हैं, उन बच्चों को वो स्कीम दिया जाता था जिसे pre matric scholarship for those children जिनके पेरेंट्स मैला उठाते हैं कहा जाता था। तो पिछले साल से उन्होंने वो स्कीम जो है उसका नाम किया pre matric scholarship for S Cs and others. अब ये जो अदर्स है ये गाइडलाइंस में लिखा है कि ये वो बच्चे हैं जिनके माँ बाप मैला उठाते हैं, लेकिन ये वो बात हो गई ना कि एक स्कीम होती है कि ज़रूरी है सिर्फ उन्हीं बच्चों के लिए हो, ठीक है।
हम्म। हम्म।
एक डाइवर्स जगह जो कहते हैं कि इसमें अपर कास्ट बच्चे भी पढ़ेंगे और इसमें दलित बच्चे भी पढ़ेंगे, तो उसमें ये श्योर है कि ज़्यादा संख्या जो है वो अपर कास्ट बच्चों की होगी, तो हो सकता है उसमें मैला उठाने वाले बच्चे हों, लेकिन हो सकता है नहीं हो।
हम्म। नहीं है।
और उस स्कीम के लिए उन्होंने इस बार 500 करोड़ रुपया दिया है, जबकि वो उन बच्चों को टारगेट ही नहीं करेगा। दूसरे दलित बच्चों को मिलेगा, ठीक है, लेकिन वो बच्चे उन दलित बच्चों में भी ज़्यादा मार्जिनलाइज है जिनको उन, उस पैसे की बहुत ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
उसके अलावा एक स्कीम है जिसको कहा जाता है नेशनल, एक सेकेंड, नेशनल सफाई कर्मचारी फाइनेंस एंड डेवलपमेंट कॉरपोरेशन करके एक स्कीम है। उसका पैसा साल दर साल कम होता जा रहा है। सबसे पहले उसका पैसा 50 करोड़ था, पिछले साल 25 करोड़, इस साल 10 करोड़ कर दिया। वो स्कीम में लगातार पैसे की गिरावट आती जा रही है। तो इन सब चीज़ों को देख के हम कह सकते हैं कि सरकार का कोई रिस्पॉन्सिबल या फिर एक सीरियस बिहेवियर नहीं है।
नहीं नजर आता। अंजलि, मैं एक और चीज़ समझना चाहता हूँ, जैसे ये 97 करोड़ मैनुअल स्क्वेंजिंग के लिए दिया है और कह रहे हैं कि मशीनों से मैला उठाने का काम होगा। मैं यहाँ ये समझना चाहता हूँ कि भारत में जिस तरह की व्यवस्था है, जिस तरह के हालात हैं, जो मशीनें आएंगी, जो मशीनों को खरीदेगा, जिन मशीनों के जरिए ये काम किया जाएगा, ये इस बात की गुंजाइश है कि उन मशीनों के मालिक जो हैं वो सवर्ण होंगे, ठेकेदार होंगे, वो ठेकेदारी पे ही आउटसोर्स करेंगे उसको, तो वो ठेकेदारी पे जो पैसा है वो तो उनको मिलेगा। तो मैनुअल स्क्वेंजर्स के लिए तो फिर से वही हालात आ गए ना, उनके लिए तो कोई फायदा ही नहीं हुआ। इस बात की गुंजाइश भी नजर आती है।
बिल्कुल, और आप अ, सिर्फ मशीनों को क्यों देखते हैं? ये देखिए कि जो कॉन्ट्रैक्टर्स के अंडर अ, अ, मैला उठाने का काम करते हैं या फिर अ, सीवर साफ़ करने का काम करते हैं, उन लोगों के पास कोई हेल्थ बेनिफिट्स भी नहीं है, कोई उनका हेल्थ इंश्योरेंस नहीं होता क्योंकि वो रजिस्टर्ड ही नहीं है, उनका कोई डेटा नहीं है।
हम्म। हम्म।
डॉक्यूमेंट्स होंगे तो एक्सेस मिलेगा, डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो कोई एक्सेस नहीं है।
हम्म।
तो कोई एक्सीडेंट हो जाता है, मान लें मशीन से ही हो जाता है, मशीन से ही किसी अ, सफाई कर्मचारी का कोई नुकसान होता है, तो उसके लिए कोई हेल्थ इंश्योरेंस ही नहीं है। तो इस चीज़ का अ, जवाबदेही कौन करेगा?
हम्म। कौन?
सरकार तो नहीं करेगी, और कॉन्ट्रैक्टर ने तो आइडेंटिफाई ही नहीं किया, उनके पास तो कोई डॉक्यूमेंट ही नहीं कि हमारे पास ये इंसान काम करता है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे कई सिलसिलों में जो मैनुअल स्केवेंजर्स हैं या जो सफाई कर्मचारी हैं जिनके पास बहुत कम पैसा होता है, वो किसी बीमारी का खर्चा उठाने में या एक्सीडेंट का खर्चा उठाने में ये उनके पास एक फिनेंशियल शॉक की तरह आता है।
हम्म।
तो जितनी भी उनके पास सेविंग्स हैं वो सब उसमें चली जाती हैं। अब सरकार के पास जो लोन स्कीम्स हैं उसका भी वो फ़ायदा नहीं उठा सकते क्योंकि डॉक्यूमेंट्स ही नहीं है।
हम्म। डॉक्यूमेंट्स नहीं है।
तो उस चीज़ को कैसे वो कॉप अप करेंगे, इसके लिए सरकार की तरफ से कोई भी।
It's a very serious question कि कैसे करेंगे, क्योंकि आप तो उन्हें गिन ही नहीं रहे। सरकार तो संसद में कही थी कि है ही नहीं, जब रिपोर्ट आ गई तो मजबूरी में मानना पड़ा। और देखिए 97 करोड़ और अट्ठावन हजार मैनुअल स्कैवेंजर्स हैं, उनके हिस्से में क्या आया, चवन्नी से भी कम पैसा आएगा। आप सोच लीजिए जो प्रधानमंत्री 10 लाख का सूट पहनते हैं, 8000 करोड़ के जहाज से वो घूमते हैं, अपना महल मोदी महल दिल्ली में बना रहे हैं, हमारे लोगों के लिए वो किस तरह से फंड की चोरी कर रहे हैं। हम सीधे सीधे इसे चोरी कहेंगे क्योंकि ये हमारे लोगों के हिस्से का पैसा था। मैं वापस आप लोगों के पास आऊंगा, लेकिन मेरे साथ एक और साथी हैं, अपना नाम बता दीजिए पहले।
हाँ, डॉली।
डोली है मेरे साथ में, और डोली से हम समझेंगे कि भारत सरकार के बजट में दलित आदिवासी महिलाओं के लिए कितना बजट एलोकेट हुआ है, क्योंकि दलित आदिवासी महिलाएं लगातार जो हैं वो यौन उत्पीड़न का, हिंसा का और जातिवाद का शिकार होती हैं, उन्हें तमाम तरीके की यातनाओं से गुजरना पड़ता है। उसकी रोकथाम के लिए क्या सरकार ने सही से बजट दिया है? डोली बताइए, इस, इस बार के बजट में दलित आदिवासी महिलाओं को क्या मिला, उनके हाथ में क्या पैसा आया है कि नहीं?
सी, अगर हम ओवरऑल जो इस साल का बजट देखते हैं 23-24 का, सो इट्स लाइक 49 लाख 90,000 करोड़ का पूरा एक जो ओवरऑल यूनियन बजट है।
हम्म।
और अगर हम उसमें से देखें जो दलित लोगों को मिला है विच इज़ 1,59,126 करोड़।
हम्म।
ये यूनियन बजट में से स्पेशली एससी लोगों के लिए बजट एलोकेट किया गया है, उसमें भी ये स्पेशली टारगेटेड नहीं है।
हम्म।
मतलब सरकार के द्वारा एक स्टेटमेंट दिया जाता है जिसमें वो कहती हैं कि ये स्कीम्स जो है सभी दलितों के लिए है, एससी लोगों के लिए है, बट अगेन उसमें भी टारगेटेड, नॉन टारगेटेड और एक कुछ जनरल स्कीम्स होती है। बहुत मिनिमम अमाउंट है जो दलितों के लिए होता है एग्जैक्टली।
हम्म।
अदरवाइज अगर हम मेजॉरिटी देखें तो इंफ्रास्ट्रक्चर, जनरल, इन सब के लिए होता है। और अगर जो हायर इफेक्टिव स्कीम्स है अगर उसमें हम देखें तो जो एलोकेशन है वो बहुत मिनिमम है, या एलोकेशन जैसे अंजलि ने कहा ऑलमोस्ट हटा ही दिया गया है।
हम्म।
और अगर हम इस साल का जेंडर बजट देखते हैं तो पूरा जो यूनियन लेवल पर जो है दलित में, नॉट दलित, पूरा जो महिलाओं के लिए बजट एलोकेट किया है which is two lakh twenty three thousand crore, not a small money. अगर हम पेपर पे देखें और एक क्लियर जो
It sounds really your great amount.
great, even more than SC budget. SC budget is one lakh fifty six thousand crore something, and for women's is like two lakh twenty three thousand crore. But again same thing कि ये सिर्फ पेपर पर है। अगर हम रियलिटी में उसमें से देखें तो मेजॉरिटी में एक डिपार्टमेंट है जेंडर बजट में called ministry of external affairs. अगर हम उसमें देखें तो बहुत सारा फंड जो है वो आउट ऑफ इंडिया में जो स्कीम्स हैं उसके लिए दिया गया है, और कुछ और मेजॉरिटी में जैसे ऑटोनोमस बॉडीज़ हैं इंडिया में, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग सबसे ज़्यादा फंड उसमें उसका एलोकेट किया गया है।
अच्छा।
और अगर उसके अलावा हम लोग निकलते हैं उससे थोड़ा सा बाहर तो दो लाख तेईस हज़ार करोड़ में से केवल seven thousand five hundred and forty three crore जो है वो केवल दलित वुमेन्स के लिए एलोकेट किया गया है। Not even ten percent of gender budget for Dalit.
हम्म। इतना बड़ा दो लाख करोड़ से ज्यादा का महिलाओं के लिए बजट है और हमारे इससे कितना आया दलितों महिलाओं के लिए?
Seven thousand five hundred and forty
7500। ये बजट आप देखिए आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, ये जो गोल आपको सर्कल नजर आ रहे हैं और ये जो छोटे-छोटे डॉट्स नजर आ रहे हैं, ये फंड हमारे इससे आया है।
एग्जैक्टली. अगर हम देखें एक जो पहले plan budget non plan budget होता था उसी को बाद में मर्ज करके C S plus C S S कर दिया गया है, तो अगर हम उसको देखें तो वह है चौदह लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ दस करोड़। अगर हम उसमें से कंपैरिजन करते हैं दलित बजट का, that is only zero point five three percent, not even one percent.
0.53%, not even 1%।
Exactly. अगर हम एक बहुत सिंपल भाषा में कहें तो जो भारत सरकार का एक जो प्रोग्राम एक्सपेंडिचर है या डेवलपमेंट बजट है उसका वन परसेंट भी जो है वो दलित वुमेन्स के लिए एलोकेट नहीं किया गया है।
Oh my
एक तरफ हम पेपर पे देखते हैं दो लाख तेईस हज़ार करोड़ सभी के लिए, और अगर हम दलित्स के लिए कंपैरिजन करते हैं उसमें seven thousand five hundred forty three crore. इसी का अपोजिट अगर हम ट्राइबल्स के लिए देखते हैं तो इस साल जो एलोकेट किया गया है that is one lakh nineteen thousand five hundred and ten crore, but again for tribal women's budget is two thousand six hundred and fifty eight crore, which is only zero point one percent of development budget.
19,000 crore. और कितना परसेंट हुआ वो?
For
और point zero point one nine percent of the women gender budget जिसको हम कह सकते हैं।
zero point one percent of it's called development budget, C S plus C S S.
ओ, और आप, आप, आप एक बात को समझिए कि आदिवासी महिलाएं, यूनाइटेड नेशंस की एक रिपोर्ट है कि भारत में आदिवासी महिलाएं सवर्ण महिलाओं के मुकाबले चौदह साल पहले मर जाती हैं, क्योंकि उनके पास में बहुत सारी सुविधाएं नहीं होती, पोषण नहीं होता, सैनिटेशन के ऑप्शंस नहीं होते और तमाम तरीके की बीमारियां हो जाती हैं।
या
तो हमारी आदिवासी महिलाएं चौदह साल पहले सिर्फ इसलिए मर जाती हैं क्योंकि वो आदिवासी हैं और सरकार उनको देखिए दो पैसे भी नहीं दे रही है।
And one more thing is, अगर जो हम लोग अभी जो आंकड़ों पर बात की है, ये सिर्फ एलोकेशन है, जो पैसा हमको मिला है।
हाँ, हाँ।
एक जो गवर्नमेंट का ऑडिटर है सीएजी का, अगर हम रिपोर्ट देखें दो साल बाद, तो जो ये दलित वुमेंस को एलोकेट हुआ है seven thousand five hundred forty three, इतना भी खर्च नहीं होगा। अगर हम देखेंगे कि दलित वुमेंस के हिस्से में कितना खर्च हुआ, वो शायद इससे भी कम होगा, बिकॉज अभी तक जो हम लोग एक कंपैरिजन करते हैं budget credibility, like budget expenditure out of versus utilization, अभी तक हंड्रेड परसेंट नहीं मिला। हम लोग यहाँ सिर्फ बी एस सी की बात कर रहे हैं, लेकिन अगर दलित वहाँ पर भी हंड्रेड परसेंट नहीं मिला, और अगर हम दलित वुमेंस की बात करेंगे, ट्राइबल वुमेंस की, वहाँ पर भी हंड्रेड परसेंट यूटिलाइजेशन नहीं है इवन। और
एंड इवन, uh, जो फंड्स हैं वो डाइवर्ट भी हो जाते हैं, उनको अलग-अलग उसमें इस्तेमाल करते हैं।
एग्जैक्टली अगेन हम वही बोल रहे हैं ना कि अगर आप देखेंगे two lakh twenty three thousand crore जो है वो पूरा जेंडर बजट है, उसमें से seven thousand five hundred forty three, not even around five percent, five to seven percent is for Dalit womens. अगर आप बाकी देखेंगे ninety three percent that is diverted only.
और इसको अगर आप सामाजिक न्याय की भाषा में कहें कि पिचानवे फीसदी महिलाओं के लिए आपने कुछ नहीं दिया और दो परसेंट पाँच परसेंट महिलाओं के लिए आपने सारा बजट जो है बोरिया खोल दी।
हाँ।
और ये जो लड़कियां हैं ये देखिए, ये फटाफट आंकड़े बता रही हैं। भारत के बजट की रिपोर्ट इन्हीं महिलाओं ने तैयार की है। और ढोल गवार शूद्र पशु नारी ये सब ताड़न के अधिकारी, ये महान पंक्तियां कहने वाला तुलसीदास अगर आज होता तो यहाँ सर पटक रहा होता इनके पैरों में, यहाँ पे अपना सर पटक पटक के उसको शर्म से डूब जाना पड़ता कि जिन लड़कियों को वो कह रहा था कि ये शिक्षा के अधिकारी नहीं है, ये देखिए भारत सरकार के बजट को जिसको बड़े-बड़े एक्सपर्ट नहीं समझ पाते उसको ये समझा पा रही हैं। तो ये रिपोर्ट तैयार करने के लिए आप लोगों को कितनी मेहनत लगती है? ये क्योंकि एक दिन पहले ही बजट आया है, अगले दिन आपकी रिपोर्ट आ गई है, इतना क्विकली कैसे कर पाते हैं?
See, actually this is not one day's job. We usually start our work in December.
hmm.
उस पर कंटिन्यूसली एक वर्क होता है and our team does do regular practice. उसके बाद ही हम लोग इन आंकड़ों को निकाल पाते हैं। बट अगेन एक दिन में वो डेटा आना, अपलोड आना उसको, so we work whole night. Yesterday we worked whole night.
हाँ,
We were in office and from office we came directly to this place for press conference.
सोए नहीं आप लोग।
Exactly, नहीं सोया, शायद एक दो घंटे की नींद मिल गई है किसी किसी को, किसी को वो भी नहीं मिली है। तो पूरा मतलब ये लगभग दो तीन महीनों की मेहनत है, और कल तो पूरी कल पूरा दिन पूरी रात की मेहनत है।
और ये बहुत मायने रखता है ये रिपोर्ट, क्योंकि बजट का एलोकेशन हो जाना और फिर लोगों को समझ में ही नहीं आना कि अरे ढाई लाख करोड़ दे दिया, डेढ़ लाख करोड़ दे दिया, लेकिन आया तो कुछ नहीं, इससे चवन्नी आई है। तो अंजलि, आ, आप लोगों का जो काम है इसकी इंपॉर्टेंस को आप किस तरह से देखती हैं कि हमारे लोगों को ये रिपोर्ट समझने में आसानी होगी, उनके दिमाग में बैठेगा कि भाई बहुत कुछ लुट गया, ये आप लोग तो रात भर सोए नहीं लेकिन बहुत लोग सो रहे हैं हमारे।
जी बिल्कुल, देखिए आर्थिक न्याय के बिना सामाजिक न्याय तो नहीं हो सकता।
हम्म,
ये लड़ाई हमेशा अधूरी रहेगी जब तक हम समझेंगे नहीं कि पैसा कितना बड़ा रोल प्ले करता है किसी भी इंसान के समाज में ऊपर उठने के लिए।
हम्म।
मान लीजिए आज जितने भी डोमिनेंट कास्ट है, जो ऊंची जाति के लोग हैं, उनसे उनका सारा पैसा छीन के दलित आदिवासियों को दे दिया जाए तो उनका सोशल पोजीशन क्या रह जाएगा?
हम्म। हम्म।
तो जब तक हम इस चीज़ को, इस चीज़ की इम्पोर्टेंस को नहीं समझेंगे कि ये हमारा ही पैसा है, जो सरकार हमें दे रही है वो हमें कोई भीख नहीं दे रही है, ये हमारे हिस्से का पैसा है जो हमें मिलना चाहिए, क्योंकि हम हज़ारों साल की प्रताड़ना के बाद यहाँ तक पहुँचे हैं कि आज हम उनसे सवाल भी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसमें और इस डेटा को निकालने में हम लोग महीनों महीनों, जैसे डॉली ने बताया, हम लोग मेहनत करते हैं, बार बार उसको चेंज करते हैं, बार बार चेंज करते हैं, बार बार चेंज करते हैं। फिर दो तीन दिन पहले जब बजट आने वाला होता है तो हम ग्यारह बजे घर जा रहे हैं, बारह बजे घर जा रहे हैं, कभी घर नहीं जा रहे हैं, ऑफिस में ही रुके हुए हैं। अब ऑफिस से हम सीधा यहाँ पर आ गए हैं बजट पेश करने के लिए, लेकिन अगर वो हमारे समुदाय तक नहीं पहुँचेगा तो फिर ये हमारी पूरी जो मेहनत है वो बर्बाद है।
हम्म।
अब सरकार के साथ हमारे जो एडवोकेसी है वो अलग बात है, लेकिन हम चाहते हैं कि ये हमारे समुदाय तक पहुँचे ताकि वो अपने लिए न्याय की मांग कर सकें।
बहुत ज़रूरी बात है कि समझ में आए, लोगों को पता चले और सरकार की साजिश को भी हम समझ पाएँ। लिए मैं आखिरी सवाल ले रहा हूँ। हम जहाँ खड़े हैं यहाँ से थोड़ी दूरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रहते हैं, यही वो संसद भवन है जहाँ से ये बजट पेश हुआ है, हमारे इससे आया है। अगर आपको प्रधानमंत्री से मोलने, मिलने का मौका मिले, उनसे बात करने का मौका मिले, तो उन प्रधानमंत्री को कैसे समझाएंगे जो दस लाख का सूट पहनते हैं और हमारे महिलाओं को, हमारे लोगों को पैसा नहीं दे रहे हैं, क्या कहेंगे उनसे?
बहुत ही दयनीय स्थिति है और बहुत ही मुश्किल सवाल आपने मुझसे पूछा है, क्योंकि शायद जिस तरह की लहर चल रही है, अभी आज की बात नहीं है, लेकिन शायद जैसे अभी अंजलि ने कहा कि ये हमारा ही पैसा है, लेकिन लोग नहीं समझते कि ये हमारा पैसा है।
हम्म।
उन्हें लगता है this is charity and we don't we don't deserve that, कि क्यों मुफ्त में, और मेरिट के बेस, मेरिट पे तो हमेशा ही बहस चलती रहती है।
hmm. हम्म।
लेकिन अगर पीएम मोदी जी से मिलने का मौका मिलेगा तो शायद मैं उनके ही लहजे में और उनके शब्दों में, या जो भाषा उनको और उनके मित्रों को समझ में आती है, मैं इसी भाषा में समझाने की कोशिश करूंगी कि जो हमारे इंटरनेशनल मंच पे हम इतने वादे कर रहे हैं, उसमें शायद उनको ये समझाना ज़रूरी है कि आपका जो इतना पैसा आप अलग-अलग सेक्टर्स में आवंटित करते हैं, उसका कितना हिस्सा इन दो समुदाय से आता है, चाहे वो इनडायरेक्ट टैक्सेस के थ्रू हो या डायरेक्ट टैक्सेस के थ्रू हो।
हम्म। जी।
हालांकि हम इनडायरेक्ट स्लैब में ज़्यादा आते हैं, लेकिन तभी भी कितना ज़्यादा, और इसमें आ, उनको आगे चल करके उनके लिए क्या मुनाफा है और क्या नुकसान है अगर ये चीज़ें सॉर्ट आउट नहीं होती है तो।
हम्म।
क्योंकि आगे आगे बहुत पैसे का खेल है, और क्लाइमेट फंड भी इस बार जब conference of parties of the UN agencies, जितना भी जो UNFCCC climate change convention पे लोग इकट्ठे हुए थे नवंबर में इजिप्ट में, तो वहाँ पे एक, एक और फंड गठित हो गया है, लॉस एंड डैमेज फंड।
हम्म। हम्म।
और वहाँ पे भाषा क्या है कि जो जिन्होंने जल जो जलवायु परिवर्तन जिनकी वजह से नहीं है, जबकि यूरोपियन देश जो है, अमेरिका है, उनकी तक, वो टेक्नोलॉजिकली से बहुत ज़्यादा एडवांस्ड आए हैं, जिसकी वजह से ये ग्लोबल वार्मिंग ज़्यादा हुआ है।
हम्म। हम्म। एडवांस हो गया। हम्म। हम्म।
तो वो ये भाषा समझते हैं।
हम्म।
अगर आप सरकारी डॉक्यूमेंट उठाएंगे, इकोनॉमिक सर्वे उठाएंगे, उसमें क्लाइमेट चेंज का चैप्टर पढ़ेंगे, तो वो आप एनालिसिस देखेंगे सरकार का क्या है कि जो जिनका क्लाइमेट चेंज में कंट्रीब्यूशन कम है, वो क्यों सबसे ज़्यादा कॉन्सिक्वेंसेस फेस करे?
हम्म।
इसलिए अंतर्राष्ट्रीय सरकार और देश जो विकसित है वो हमें पैसा दे, तो हम वही चाहते हैं कि वही प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी, समानता, वो यहाँ पे भी लागू हो कि जो समुदाय गाड़ियों से नहीं चल रहा है, जो प्लेन में नहीं घूम रहा है, जिनके पास ज़मीन नहीं है, जिसके घर में एक छोटा बल्ब ज़ीरो वाट का लगेगा लगेगा, जो जिनके पास पानी नहीं है और बाकी लोगों के पास पानी वो बेहिसाब बहा रहे हैं, चाहे वो शहरों में हो या गांव में हो, सबमर्सिबल से पानी खींचा जा रहा है खेतों के लिए, एग्रीकल्चर का कितना बड़ा बजट है, लेकिन उसमें भी सिंचाई वाला अगर हम बजट देख लें, ये सब उनके लिए है जो और बहुत ज़रूरी है, ये स्कीम्स बेहद ज़रूरी है क्लाइमेट अडेप्टेशन के लिए, अनुकूलन के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
और ये अच्छी बात है कि इसमें पैसा एस सी और एस टी को दिया गया है उनके प्रपोर्शन के हिसाब से, लेकिन जिसके पास ज़मीन नहीं है वो इस सोलर पंप कैसे आ, आ, उसको अवेल करेगा?
हम्म।
तो रेलेवेंस जो है ना, जो गुणवत्ता है, जो क्वालिटी ऑफ स्कीम्स है, आई थिंक कि सरकार में अगर हम ये चीज़ को पहुंचा सके अपनी बात को कि आपके स्कीम्स बहुत अच्छे हैं, आप पैसा इतना डाल रहे हैं, तो क्यों नहीं आप इसको हमारे लिए रेलेवेंट बना दें हमसे चर्चा करके।
हम्म।
तो शायद मेरी तो मांग भी उनसे यही होगी कि आप दलित आदिवासी संगठनों से और लोगों से बात करिए कि उनकी क्या ज़रूरतें हैं, क्योंकि हम ज़मीन से आते हैं, ज़मीन की आवाज़ को लेके आते हैं, we are a bridge between the government and the community, right.
Exactly.
तो अगर वो ब्रिज आप आप गांव में स्तर पे नहीं जा रहे हो, एक किसी कस्बे में, एक हैमलेट में नहीं जा रहे हो, तो कम से कम आप उनकी सरकार लोगों के साथ तो बातें करिए, ताकि आपका जो ये एलोकेशन है वो जस्टिफाई हो कि हाँ आपने तरीके से किया है। तो I think that will be a major demand that they should consult us, they should consult S C S T organisations when they are visioning and designing such plans and allocations.
That's a great advice to Prime Minister of India. मन की बात करते हैं, हमारे मन की बात भी सुन लीजिए जब आप बजट लेके आ रहे हैं। और ये जो लड़कियां हैं, बहुत शानदार काम है इन लोगों का। और जब सावित्री माई फूले ऐसी लड़कियों को पढ़ाने के लिए घर से निकली थी तो गोबर फेंका जा रहा था, कीचड़ फेंका जा रहा था, पत्थर मारे जा रहे थे। आज उनकी बेटियां जो हैं वो इतने कॉम्प्लिकेटेड से सब्जेक्ट पे फटाफट बोल के समझा रही हैं। तो I am really proud of my girls. और हम सबको शिक्षा के ज़रिए आगे बढ़ना चाहिए, शिक्षित बनना चाहिए, वही हमारी मुक्ति का रास्ता हो सकता है। इस बजट पर आपकी क्या राय है? मोदी सरकार ने जिस तरह से हमारे हिस्से का पैसा चोरी कर लिया है, मैं सीधे सीधे कह रहा हूं चोरी कर लिया है, उस पर आपकी क्या राय है? कमेंट करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अन्य लोगों के साथ शेयर करें ताकि उनका भी ज्ञानवर्धन हो सके। मेरा नाम Sumit chauhan है और इस वीडियो स्टोरी में मेरी मदद कर रहे हैं मेरे सहयोगी मोहित। अगले किसी वीडियो में मुलाकात होगी। जय भीम।